बरेली जिले के फरीद पूर सामुदाइक स्वास्त केंदर में डॉक्टर बाक करम चारी कर रहे मन मानी, मरीजनों को हो रही बेहत परिशानी आज फरीद पूर सामुदाइक स्वास्त केंदर में डॉक्टरों की लापरवाही देखने को मिली, जहां एक और कोरोना वाइरस की बज़े से देश के लोग परिशान है, वहीं फरीद पूर सामुदाइक स्वास्त केंदर के डॉक्टरों की मनमानी के चलते, बुखार खांसी जुकाम से पीड़त लोगबा गर्बती महिलाओं को दवाई के लिए भटकना पड़ रहा है कोरोना के खौफ के चलते बुखार या खांसी होने पर भी इनसान डर जाता है कहीं ये घातक ना हो जाए इसलिए वह दवाई लेने स्वास्त केंदर फरीत पूर जाता है तो वहाँ पर डॉक्टर दवाई देने में आना कानी करते हैं मरीजों का कहना है कि जब दवाई लेने आते हैं तो बहुत मुश्किल से दवाई मिलती है एक गर्बवती महिला ने स्वास्त केंदर के डॉक्टर की बड़ी लापरवाही का खुलासा किया महिला ने बताया कि वह चार महा की गर्बवती है इसके बावजूद डॉक्टर ने उसकी जाच किये बिना ही एक परचे पर दवा लिख कर बाहर से लेने के लिए कह दिया और बहां से भेज दिया गर्बती महिला के साथ डॉक्टर का ऐसा रवया स्वास्त केंदर के डॉक्टरों की बड़ी लापरवही बया कर रहा है वही एक दूसरी महिला ने बताया कि वह कल दवाई ले गई थी लेकिन दवाई से कोई फाइदा नहीं हुआ इसलिए आज फिर दवाई लेने आई तो डॉक्टरों ने दवाई नहीं दी बिना दवाई दिये ही महिला को भगा दिया भगवान कहे जाने वाले डॉक्टरों का मरीजों से ऐसा रवया बेहद शर्मनाक है क्या दिक्कत है तो हमने बताया वो लें टेबलेट दे रहा है बाहर से लेका लेका लेना अगर आइसे हालत में टेबलेट खाएंगे तो यह दिक्कत अगर हो भी डॉक्टर जिम्मेदारी हुआ लेंगे इसकी के लाम है आपको कहा रहती किस लिए आई है दवाई लेने प्रवाई जादा है सांसी कुण जाते हैं कल दबाई लेगें ते लेका वाई देबाऊ देबाऊ है तो रहा है और भाई बाहरा वजाए तो नाराज होता है बहुत बृद आलक से प्रभाई जो यह दो लेका दो अज़ाते हैं